सर्दियाँ शुरू होते ही सबसे पहले प्रॉब्लम स्टार्ट होती है हाइपरटेंशन की। बीपी बढ़ना शुरू होता है, हर समय थकान लगती है और हमेशा घबराहट रहती है। तो अगर आपको ये दिक्कत है तो बहुत ईजिली आप आयुर्वेद के थ्रू आप इसको मैनेज कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि आप लाइफ टाइम मेडिसिन लें, आप आयुर्वेद के थ्रू भी इसको ठीक कर सकते हैं। Hello everyone, welcome to Tulsi Ayurveda. I am doctor Ankit Agarwal. आज हम बात करेंगे हाइपरटेंशन के बारे में या हाई बीपी के बारे में। आयुर्वेद में इसको कहा गया उच्च रक्तचाप या रक्तगतवात। ये एक ऐसी कंडीशन है जिसके अंदर आपका बीपी बढ़ने लगता है, आपका जो ब्लड फ्लो है वो इंक्रीज होने लगता है और इसके बहुत सारे कारण होते हैं। अगर हम कुछ कॉमन कारणों की बात करें तो सबसे पहला कारण ये आता है कि सर्दियों में आपका सर्दियों में आपका खून थोड़ा सा गाढ़ा होने लगता है, जिसकी वजह से उसकी कंसिस्टेंसी बढ़ने की वजह से उसका फ्लो बढ़ने लगता है। और फ्लो बढ़ता भी क्यों है? क्योंकि कहीं ना कहीं आपकी बॉडी में अगर कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ा हुआ है, ट्राइग्लिसराइड लेवल बढ़े हुए हैं, जो आपकी आर्टरीज में स्पेस को रिड्यूस करता है और उसकी वजह से प्रेशर बढ़ता है। ये बहुत कॉमन सा रीजन है जिसकी वजह से ये होता है। पर ये होता क्यों, ये स्टार्ट कैसे होता है? अगर आपकी हैबिट बहुत सेडेंटरी है, आप बिल्कुल भी एक्सरसाइज नहीं करते हैं, आप बहुत ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं, अल्कोहल लेते हैं, बहुत ज़्यादा नॉनवेज लेते हैं या ऑयली डीप फ्राइड चीज़ें आपको ज़्यादा पसंद है, खाना खाने के बाद आप एकदम सो जाते हैं, आप बहुत ज़्यादा मीठी चीज़ें, तली हुई चीज़ें ये ज़्यादा खाते हैं, तो इसकी वजह से आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ने लगता है। आपके लिवर एंजाइम्स उतने अच्छी तरीके से काम नहीं करते कि आपकी बॉडी में जितने भी फैट सेल्स हैं उसको रिड्यूस करके, उसको डाइजेस्ट करके आपको एक सही एनर्जी दे और एक्यूमुलेट ना करे। ये हमेशा कोरिलेटेड रहता है आपके डाइजेशन के साथ। जब आपका डाइजेशन, आपका पेट बिल्कुल ठीक नहीं होता, जब आपको खाना हजम नहीं होता है, तो आपका खाना जो आधा बचा हुआ है शरीर में इकट्ठा होने लगता है और आधा पच के वही शरीर को एनर्जी देता है। बट जो आधा आपके शरीर में बच गया है वही आगे जाके बीमारियां उत्पन्न करता है, वही जाके आगे बहुत सारी सीवियर कंडीशंस बनाता है, जिसकी वजह से आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ते हैं। अब जब भी आपको हाइपरटेंसिव कंडीशंस होती हैं तो यूजुअली होता क्या है कि आपको सिर में दर्द हमेशा रहने लगता है, या तो आपको फ्रंट साइड से हेडेक रहेगा या ऑक्सीपिटल हेडेक रहेगा, सर के पीछे दर्द रहने लगता है और ये कंटिन्यूस रहता है। कहीं ना कहीं आपको चेस्ट में लेफ्ट साइड भारीपन लगने लगता है या पिंचिंग पेन होता है, ऐसा लगता है कुछ चुभ रहा है, वो दर्द हमेशा आपको कंटिन्यूसली रहता है। जब ये ज्यादा बढ़ता है तो कई बार लेफ्ट हैंड में आपको झंझनाहट फील होने लगती है, आपको सुनपन आने लगता है, ये दिक्कत आती है। जब आप सोते हैं तो आप अच्छे से सो नहीं पाते, आपकी सांस भारी होने लगती है और आपको घबराहट होती है और आप अच्छे से सो नहीं पाते। हमेशा दिमाग में स्ट्रेस रहता है, तो इसके वजह से भी हाइपरटेंशन के ये सारे सिम्टम्स आपको नजर आते हैं। और अगर आपको ये सिम्टम्स नजर आ रहे हैं, आपको ज़रूर किसी भी आयुर्वेदिक डॉक्टर को अपने आसपास दिखाना चाहिए, अपना इलाज कराना चाहिए। बहुत सारी ऐसी भी कंडीशंस हैं जो मानसिक रूप से आपको परेशान करती है। अगर आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रहता है, आपको वर्क स्ट्रेस है, फैमिली का स्ट्रेस है, आपको काम का स्ट्रेस है, तो भी हाइपरटेंशन बढ़ता है। बहुत सारी एसोसिएटेड डिजीजेज हैं, जैसे डायबिटीज़ की कंडीशन है उसमें भी हाइपरटेंशन बढ़ता है, प्रेगनेंसी की कंडीशन उसमें भी हाइपरटेंशन होता है, और अगर किसी को थायराइड की दिक्कत है तो भी हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम बढ़ती है। ये सारी ऐसी दिक्कतें हैं जो एसोसिएटेड रहती है दूसरी डिजीजेस के साथ। तो अगर ये भी आपको पहले से प्रॉब्लम है या जेनेटिकली है, आपकी फैमिली में पहले से ही किसी को हाइपरटेंशन की दिक्कत है, बीपी हमेशा बढ़ा रहता है, या आपकी फैमिली में हिस्ट्री है कि ये दिक्कतें रहती है, तो आपको अपना ध्यान देना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप इसको सही टाइम से मैनेज नहीं करेंगे तो आपके हार्ट को ज़्यादा काम करना पड़ेगा, जिसकी वजह से आपका हार्ट साइज बढ़ सकता है और उसको बढ़ने की वजह से एफिशिएंसी ज़्यादा लगी है और धीरे धीरे वो आपके हार्ट की मसल्स को वीक करने लगेगा, जो बाद में जाके हार्ट अटैक भी कर सकता है। तो ज़रूरी है आपको अर्ली सिम्टम्स में अगर आप ये देखते हैं तो बहुत ईजिली आप इसको ट्रीट कर सकते हैं। अब आयुर्वेद ये मानता है कि जब आपके शरीर में वात बढ़ने लगता है तो वात आपके जितना भी ब्लड फ्लो हो रहा है उसकी स्पीड को बढ़ाता है, उसको इंक्रीज करने लगता है, जिसकी वजह से हाइपरटेंशन होता है। और जब ये बहुत ज़्यादा होता है तो ब्रेन हैमरेज करना या ब्लीडिंग होना, ये बहुत सारी दिक्कतें भी आपको अलग से दिखती हैं जब ये बहुत कंडीशन आगे प्रोग्रेस कर जाती है। तो आपको उस टाइम भी वात को बैलेंस करने की जरूरत है। अब आयुर्वेद में ये सिंपल सी चीज़ बताई गई है, स्पेशली सर्दियों में अगर आप फॉलो करें तो पहली चीज तो जो आपको निदान बताए गए, जो कारण बताए गए, सबसे पहले तो उनको आपको हटाना चाहिए। आपको खट्टी तली हुई चीज़ें, oily, deep fried, non veg, alcohol, smoke, ये बिल्कुल बंद करना चाहिए। और उसके अलावा आपको डेली आपको तिल का तेल लेना है और तिल के तेल से पूरे शरीर की मालिश करनी है। नहाने से पहले डेली इसको करें, हल्का गर्म तेल लें, उसके पूरे शरीर की मालिश करें, ये बहुत अच्छा है आपके लिए। सोने से पहले आप थोड़ा सा घी लेंगे, गाय का घी लें, ज़्यादा अच्छा रहेगा। उसको माथे पर, रिस्ट पर और पैर के तलवों पर, कान पर अच्छे से मसाज करें ताकि आपको एक अच्छी नींद भी आए और आपका बीपी भी कंट्रोल रहेगा। आप पानी की क्वांटिटी थोड़ा सा बढ़ाएंगे, क्योंकि जब पानी आपकी बॉडी में बैलेंस रहता है, जो खून में गाढ़ापन आता है, जो आपका बीपी बढ़ता है, वो रिड्यूस रहता है, बैलेंस रहता है। और आप जितनी बार यूरिन जाते हैं तो बीपी भी कंट्रोल होता है। तो पानी एक मेंटेन रखें। सर्दियों में पानी कम पिया जाता है, पर कोशिश करें हल्का गुनगुना पानी रोज लेते रहें। शाम को कम लें, क्योंकि शाम को अगर आप ज्यादा लेंगे तो आपको रात को उठना पड़ेगा, यूरिन जाना पड़ेगा, जिसकी वजह से नींद डिस्टर्ब होगी। तो कोशिश करें कि शाम से पहले पांच बजे से पहले आपको जितना पानी पीना आप उतना पी सकते हैं। एक आइडल अगर आपकी बॉडी को रिक्वायर्ड है तो दो से तीन लीटर ही सफिशिएंट, बहुत ज्यादा भी नहीं पीना और बहुत कम भी नहीं पीना है। अपनी प्यास को समझ के उस हिसाब से आपको पानी पीना चाहिए। आपकी अगर कॉफी चाय पे ज्यादा डिपेंडेंसी है तो उसको रिड्यूस करना चाहिए, कैफीन की क्वांटिटी को रिड्यूस करना चाहिए। अगर आप जो एक्सरसाइज कर रहे हैं, अगर आपको ऑलरेडी बीपी की दिक्कत है या अस्थमा की दिक्कत है, तो आप ऐसे टाइम वॉक ना करें, ऐसे टाइम एक्सरसाइज ना करें जब कोहरा हो, क्योंकि कोहरे में ऑक्सीजन की क्वांटिटी कम होती है, तो उसकी वजह से भी सांस बढ़ सकता है और उसकी वजह से बीपी बढ़ सकता है। दूसरा, आप क्या करेंगे, खाली पेट आप अर्जुन का काढ़ा बना सकते हैं। काढ़ा बना के आप सुबह अगर लेते हैं तो बहुत अच्छा ये काम करता है आपके लिए। उसके साथ आप जीरा और अजवाइन का पानी उसके साथ मिला सकते हैं, वो ले सकते हैं। सुबह उठते ही आप जो पानी पीते हैं वो कोशिश करें प्लेन वाटर हो, सादा पानी हो, कोई भी काढ़ा ना ले, पहला ग्लास पानी आप ले, उसके पाँच दस मिनट बाद ही जो भी आपको काढ़ा लेना है वो आपको लेना चाहिए। सर्दियों में ज़्यादातर कॉपर के ग्लास में रखा हुआ पानी या कॉपर के जग में रखा पानी वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। रात को रख दीजिए, सुबह उसको पी लीजिए और डेली उसको वॉश करें, तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। आयुर्वेद में पंचकर्म में जो ट्रीटमेंट बताए गए हैं वो हृदय वस्ती बताए गए। ये एक ऐसा ट्रीटमेंट है जिसमें हम हृदय के ऊपर वस्ती बनाते हैं, उसमें तेल भरा जाता है, पूरा अभ्यंग किया जाता है, उसके बाद मसाज स्टीम की जाती है। बहुत बेसिक सा एक ट्रीटमेंट है, बट बहुत इफेक्टिव ये ट्रीटमेंट रहता है। अगर आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल बहुत ज़्यादा बढ़े हैं, लिपिड लेवल बढ़े हैं, तो ये बहुत अच्छा काम करता है। उसके अलावा शिरोधारा एक बहुत अच्छा ट्रीटमेंट है। शिरोधारा आप ट्रीटमेंट ले सकते हैं जो आपके दिमाग को भी रिलैक्स करेगा, आपके मसल्स को भी हेल्दी बनाता है और आपके नर्व्स को भी बेटर करता है। तो ये आप ट्रीटमेंट ले सकते हैं। उसके अलावा अगर आपको फिर भी ये दिक्कत कंटिन्यूसली, आप बहुत टाइम से बीपी की दवाई खा रहे हैं तब भी कंट्रोल नहीं हो रहा है, या उसके साइड इफेक्ट्स बॉडी में दिख रहे हैं, या कहीं ना कहीं बॉडी डिटूरेट हो रही है, तो आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप कॉल करके अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं, या डायरेक्ट जो नीचे वेबसाइट दी गई है उस पर आप अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं और हमसे कनेक्ट करके आप अपना ट्रीटमेंट शुरू करा सकते हैं। ज़रूरी ये है कि आप अपनी लाइफ में आयुर्वेद को अपनाएं, जितना हो सके नेचुरली खुद को ठीक करें और अपने आप का और अपने परिवार का स्वास्थ्य बेटर करें। Thank you.